Hello students, welcome in Uppal mathematics. आज हम आपको एडजॉइंट ऑफ ए का शॉर्टकट बताएंगे, क्योंकि एडजॉइंट ए फाइंड आउट करने के लिए हमें पहले कोफैक्टर निकालने पड़ते हैं, फिर उनको मैट्रिक्स में रखना पड़ता है, फिर उसका एडजॉइंट निकालना पड़ता है, यानी ट्रांसपोज करना पड़ता है, फिर हमारे पास एक एडजॉइंट ऑफ ए आता है। तो इसका शॉर्टकट क्या है, आप कुछ ही यानी सेकंड में इसे सॉल्व कर सकते हैं। कैसे सॉल्व कर सकते हैं, बस जो पहली रो है उसे दोबारा लिख दो फोर थ्री टू, दूसरी रो है उसे भी दोबारा लिख दो वन टू थ्री। अब ये जो पहला कॉलम है इसे दोबारा लिख दो फोर वन सिक्स फोर वन, दूसरा कॉलम लिख दो थ्री टू टू थ्री टू, ये पूरा लिख दिया। अब क्या करना है आपने, अब आपने इस कॉलम को और इस रो को कैंसिल कर देना है। बस आपका एडजॉइंट क्या होगा, इनको multiply cross multiply, two into three six minus six, तो पहला एलिमेंट हमारे पास क्या आ गया जीरो। फिर इन दोनों को multiply, two into two four, three into three nine, four minus nine minus, तो देखो करना ऐसे और लिखना इस तरफ से, three into three nine, two into two four, nine minus four five. फिर इन दोनों को six into three eighteen, eighteen minus three fifteen, four into three twelve, twelve minus twelve zero, two into one two, four into three twelve, two minus twelve minus ten. फिर इनको two minus twelve, one into two, two minus twelve minus ten, six into three eighteen, eighteen minus eight ten, अब four into two eight, eight minus three five. देखो कितनी जल्दी थ्री बाई थ्री का हमारे पास एडजॉइंट ऑफ ए निकल गया। ठीक है, अगर ऐसे डायरेक्ट निकालते तो यानी दूसरे तरीके से पहले आपको कोफैक्टर निकालने पड़ते, फिर मैट्रिक्स में रखना पड़ता, फिर आपका एडजॉइंट ऑफ आता। ठीक है, ऐसे ही टू बाई टू का भी शॉर्टकट है। टू बाई टू का तो बहुत ईजी है, जैसे कोई भी मैट्रिक्स है टू बाई टू की, वन टू थ्री फोर, अब इसका हमने एडजॉइंट निकालना है। ठीक है, इसका तो कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, बस ये जो दो वैल्यू है इनकी पोजीशन चेंज कर दो और इनके साइन चेंज कर दो, तो ये आपका टू बाई टू का एडजॉइंट ऑफ ए, ये आ गया आपके थ्री बाई थ्री का एडजॉइंट ऑफ ए। क्लियर है? ऐसी और ट्रिक देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.